हाय एवरीवन, आज की वीडियो में हम स्टैटिक जीके का एक इम्पोर्टेंट चैप्टर करने वाले हैं, टॉपिक करने वाले हैं, वो है लेक्स। इस वीडियो में हम लेक्स देखेंगे स्टेट वाइज और निमोनिक टेक्निक के साथ देखेंगे, ट्रिक्स के साथ देखेंगे, जो आपको एग्जाम के टाइम रिकॉल करने में हेल्प करेंगी। साथ ही में हम स्टैटिक जीके के जो प्रीवियस लेक्चर हैं वो भी आप इस चैनल पर देख सकते हो। सारे हम static GK, complete static GK आपके एग्जाम के लिए हम कवर कर रहे हैं, विद ट्रिक्स कवर कर रहे हैं। और ये जो स्टैटिक जीके के नोट्स हैं, चाहे वो डांस के हों, फेस्टिवल के हों, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स के हों, लेक्स के हों, डैम्स के हों, नेशनल पार्क्स के हों, किसी के भी जो नोट्स हैं, जो मैं आपको ये हैंड रिटन नोट्स हैं, ये भी आप ले सकते हो। Telegram Channel पर मैं डाल दूंगा, उसकी लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और ये इतने मोर देन सफिशियंट हैं, मोर देन इनफ हैं कि आपको यहाँ से स्टैटिक जीके के नोट्स बना लो, फिर आपसे आपको अलग से कहीं से स्टैटिक जीके दोबारा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। आपका जो भी पेपर में आएगा वो यहीं से आएगा। और देखो एक बात है जीके में, एक कहते हैं कि जीके अपने आप में इतना वास्ट है कि कितना भी पढ़ लो, अगर नहीं फंसना होगा तो नहीं फंसना होगा, वो एक अलग बात है। बट जो मोस्ट इम्पोर्टेंट है, जो पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना ज़रूरी है, वो मैं हर टॉपिक का हर टॉपिक में कवर कराते जा रहा हूँ, वो भी ट्रिक और निमोनिक टेक्निक्स के साथ। चलिए इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। उससे पहले अभी तक आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है और अगर आप तैयारी कर रहे हो तो आप इस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लो, आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहने वाला है। देखो यहाँ पर हम सबसे पहले आंध्र प्रदेश के देखेंगे। आंध्र प्रदेश में दो लेक हैं, एक आपका है पुलिकट लेक, एक है कानेरी लेक। अब देखो आंध्र प्रदेश को हम अंधे व्यक्ति, अंधे इंसान से रिलेट करेंगे। और अब हमें याद कैसे करना है, कोई कह रहा है कि मैं उसको जाके धक्का दे दूँ, पुल कर दूँ, ठीक है, पुल, पुल माने होता है खींचना, ठीक है, मैं पुल कर दूँ, तो यहाँ पर आपको बोला ना रे पुल ना कर। कोई कह रहा है मैं अंधे इंसान को पुल कर दूँ, आप कह रहे हो ना रे पुल ना कर, ना रे, ना रे से कानेरी लेक्स आपकी कहाँ पर है, आंध्र प्रदेश में। पुल, पुल से पुलिकट लेक, ये भी आपका कहाँ पर है, आंध्र प्रदेश में। जो पुलिकट लेक है वो मोस्ट इम्पोर्टेंट है, आपको डायरेक्ट भी याद होनी चाहिए। नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट है आपके असम। असम में टोटल आठ लेक हैं और ये याद करना बहुत आसान है, ठीक है। शिव सागर लेक है, रुद्र सागर लेक है, जॉय सागर लेक है। देखो एक ट्रिक तो ये हो गई, सागर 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 आ रहा है, लेकिन हो सकता है कि सागर आपको किसी और स्टेट की लेक में भी देखने को मिल जाए, तो आप ऐसे भी याद कर सकते हो कि आसमान में शिव ने, शिव जी को जानते हो, भोले बाबा, शिव ने रुद्र का रूप लेके जॉय करा, जॉय मतलब डांस वगैरह किया, जॉय जॉय किया। तो शिवा सागर लेक, आसमान से आस, असम हो गया, शिव सागर लेक हो गया, रुद्र सागर लेक हो गया और जॉय सागर लेक हो गया। उसके बाद कपला बील, दोरा बील, उरपद बील, सोन बील और आपका यहाँ पर है सरून बील। ये सारे जो हैं यहाँ पर, इसमें बील आ रहा है और ये आसमान में, और बील सिर्फ असम में आता है, सॉरी आसमान नहीं असम में आता है, ये चीज़ याद रखना। तो ये अलग से कोई ट्रिक बनाने की ज़रूरत नहीं है, जहाँ बील आएगा वो लेक आपका असम का हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा बिहार। बिहार का है कांवर लेक बर्ड सेंचुरी। अभी ये हमें कैसे रिमेंबर करना है, जैसे आप पता है शिवरात्रि पर कांवर लेने जाते हो, कांवर आप जैसे दिन में लेके आ रहे हो तो आप अगर शहर से अंदर से होके आओगे तो भीड़ मिलेगी आपको। तो आपसे कोई कह रहा है कि बेटा कांवर लेने जा रहे हो ना, तो कांवर लेके शहर के बाहर बाहर आना, कांवर लेके शहर के बाहर बाहर आना, कांवर लेके शहर के बाहर बाहर आना। कांवर से कांवर लेक हो गया और बाहर से बिहार हो गया। इस तरह से आप बिहार का लेक भी याद कर सकते हो। उसके बाद अब हम बात कर लेते हैं चंडीगढ़ की। चंडीगढ़, चंडीगढ़ में है सुखना लेक। अभी देखो सुखना लेक कैसे याद करना है। हमारे घर में छोटी बहन होती है, बड़ी बहन होती है, हम मजाक में मजाकी तौर पे बोल देते हैं, मतलब उसको चंडी बोल देते हैं, लंका बोल देते हैं जैसे, है ना। इस तरह से वर्ड हम यूज कर लेते हैं, कोई मतलब इस चीज़ को बुरा मत मानना, है ना, कि बहुत चंडी है तू, तो इस तरह से हम बात करते हैं, मतलब अपने भाई बहन, बहन भी बोलती हैं भाई को बहुत सारे वर्ड्स। तो आप ऐसे बोल लो कि मेरे घर में तो मेरी बहन ही चंडी है, मैं कहाँ से सुख रह पाऊँगा, मुझे सुख रहने ही नहीं देती, ठीक है, सुखी रहने ही नहीं देती। थोड़ा सा मतलब ट्रिक ऐसी ही हो गई है, बट आप देख लेना, कोई डायरेक्ट भी याद कर लेना। चंडीगढ़ में एक है सुखना लेक, ये याद कर लेना। उसके बाद है आपका गुजरात। गुजरात में हमें तीन लेक याद करने हैं, चार लेक हैं। थोल लेक इम्पोर्टेंट है, सरदार सरोवर डैम मोस्ट इम्पोर्टेंट है, नारायण सरोवर डैम और नल सरोवर डैम। अब देखो सरदार सरोवर डैम याद हो गया तो आपको नारायण सरोवर और नल सरोवर याद होने चाहिए, क्योंकि इसमें भी सरोवर आ रहा है, इसमें भी सरोवर आ रहा है, इसमें भी सरोवर आ रहा है। और ठोल लेक आप इस तरह से याद कर सकते हो कि आप ढोल बजाकर गुजारा करते हो, आप छोड़ो, एक व्यक्ति है जो अपना ढोल बजाकर गुजारा करता है, गुजारा से आपका हो जाएगा गुजरात, और ढोल से ठोल आप थोड़ा सा राइम कर सकते हो। नेक्स्ट स्टेट देख लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा यहाँ पर हरियाणा। अभी हरियाणा के कैसे करना है, हरियाणा के आपको एक है ब्लू बर्ड लेक और एक है सूरजकुंड में लेक। देखो सूरजकुंड एक फेयर भी होता है, सूरजकुंड मेला भी होता है, ठीक है। तो ये तो आप वैसे भी याद कर सकते हो, मैंने जब आपको फेस्टिवल्स पढ़ाए हैं तो उसमें पढ़ाया है सूरजकुंड फेयर, ठीक है। और ब्लू बर्ड ऐसे याद कर सकते हो, ब्लू, ब्लू मतलब नीली, हरियाणा मतलब हरी, मतलब एक तरह से हरियाणा एक ही कलर का नाम दिखेगा तुम स्टेट में, हरा और नीला, हरा नीला, हरियाणा से आपका हरियाणा और नीला से आपका ब्लू बर्ड, इस तरह से आप इसको याद कर सकते हो।
उसके बाद है आपका यहाँ पर हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश में तीन लेक हैं, Govind Sagar lake, Pong dam lake और सूरजताल लेक। आपकी तीन लेक है, एक है गोविंद सागर लेक, एक है पोंग डैम लेक, एक है सूरजताल लेक। अब ये कैसे याद करना है, कोई इंसान से तुम कह रहे हो कि भाई तू तो हिमालय पर जाकर हरे गोविंद हरे गोविंद हरे गोविंद कर। हरे गोविंद कहाँ करे वो? हिमालय पे जाके। हिमालय से क्या हो गया आपका? हिमाचल प्रदेश। हरे गोविंद से गोविंद सागर लेक याद हो गया। उसके बाद हिमालय पर थोड़ा सा भी चढ़ने में सबकी पुंगी बच जाती है, पुंगी से पोंग डैम हो गया। उसके बाद सूरज ताल, आप हिमालय पे जाके देखो सूरज, सूरज आप ऐसे इमेजिन करो कि आप हिमाचल प्रदेश में हिमालय जो पहाड़ है और वो शाम का टाइम है, सूरज, सूरज जो सनसेट देखते हैं, सूरज सेट हो रहा है, सनसेट हो रहा है, और जब आप व्यू देख रहे हो तो आप देखो कि हिमालय पर सूरज कितना अच्छा लगता है। तो उस तरह से आप सूरज ताल भी याद कर सकते हो। उसके बाद है हमारा जम्मू कश्मीर, काफ़ी इंपॉर्टेंट लेक्स हैं यहाँ पर। एक है हमारा आंचल लेक, एक है हमारा डल लेक, एक है Manasbal lake, Mansar lake, Marsar lake, Sheshnag lake और एक है हमारा बुलर लेक। अभी कैसे याद करना है, देखो ये मनसबल, मनसर, मरसर, ये तो सब मन मन से स्टार्ट हो रहे हैं, तो इस तरह से डायरेक्ट याद कर लेना। एक ऐसे याद कर लेना आप कि बुलर लेक, देखो हम ऐसे भी याद कर सकते हैं, वैसे तो, वैसे तो देखो बुलर लेक डायरेक्ट याद कर लेना, ये फ्रेश वाटर लेक है, ठीक है, ये याद कर लेना, फ्रेश वाटर लेक है बुलर लेक। उसके बाद हमें ये याद कैसे करना है बुलर लेक कि एक सोल्जर है वो कश्मीर में पोस्टेड है, उसका बुलावा आ गया, बुलावा से बुलर लेक, उसने बोला माँ मुझे जाना पड़ेगा, और वहाँ पर, अ, आतंकवादियों के मुठभेड़ में उस सोल्जर की डेथ हो गई। जब उसकी सोल्जर की डेथ हो गई तो उसकी माँ का आंचल खाली हो गया, इस तरह से बोलते हैं ना, तो आंचल से आ, आंचल से आंचल लेक और डल लेक, डल, डल मतलब ढल गया, मतलब आंच, आंचल खाली हो गया, मतलब उनका सूरज ढल गया, कहते हैं ना मेरा बेटा चला गया, मेरा तो सूरज ढल गया, तो डल लेक आप ऐसे भी याद कर सकते हो। थोड़ी सैड स्टोरी है बट ट्रिक ऐसी है कि आप याद कर पाओगे, लॉन्ग टर्म में रिकॉल कर पाओगे। उसके बाद है लद्दाख। लद्दाख में हमारे चार हैं, एक सो मोरारी, एक है सो कर, एक है पोंगंग सो, एक है काइगर सो। सब में सो सो मतलब टी एस ओ को सो पढ़ते हैं, सब में सो सो आ रहा है, T S O T S O T S O, वो लद्दाख का ही होगा और किसी का नहीं होता है, तो ये आप याद रखना।
उसके बाद नेक्स्ट है हमारा कर्नाटका, पंपा सरोवर लेक और एक है बेलानदूर लेक। ठीक है, अभी आपको कैसे याद करना है, छोटा बच्चा होता है ना, वो बार बार आपसे कहता रहेगा, जैसे आपके घर में वो अपने पापा से कहेगा पप्पा पप्पा पप्पा, आप बोलो क्या, वो इंसान भी परेशान हो जाता है, वो बोलता है बताना क्या बात है, पप्पा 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 करा जा रहा है, बता नाटक नाटक क्यों कर रहा है, बता बात क्या है, पप्पा पप्पा क्यों नाटक कर रहा है, क्या नाटक है, पप्पा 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 हल्ला मचा रखा है। तो बस इतना सा सोचना है, आपको याद हो जाएगा। पप्पा से पंपा और क्या नाटक से कर्नाटक याद हो जाएगा। उसके बाद बेलानदूर लेक, बेलानदूर लेक का मतलब है आप नाटक देखने गए हो बहुत दूर, बला दूर, जैसे हम गांव की भाषा में क्या बोलते थे, बला दूर। तो बला दूर आप क्या देखने गए हो, नाटक देखने गए हो। बला दूर मतलब बहुत दूर आप नाटक देखने गए हो, बला दूर। बेलानदूर क्या देखने गए हो आप, नाटक देखने गए हो। तो वो आप ऐसे याद कर सकते हो। उसके बाद है आपका केरल। केरल में आपको तीन हैं जो याद करने चाहिए और जो इम्पोर्टेंट है पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से। एक है आपका अष्टामुडी लेक, एक है आपका बेलायानी लेक, एक है आपका बेम्बा वेम्बानद लेक। मोस्ट इम्पोर्टेंट आपका बेम्बानद है क्योंकि ये आपका लॉन्गेस्ट लेक भी है, सबसे बड़ा लेक भी है, पेपर में कई बार पूछा गया है। अब आपको कैसे याद करना है कि एक लड़की है, उसकी माँ ने उससे बोला करेला खा ले। अब जैसे देखो यूपी में कुछ शहरों में लड़कियों को मौड़ी बोला जाता है, मौड़ी। लड़कियों को क्या बोला जाता है, मौड़ी। तो उसकी मम्मी कह रही है ए मौड़ी, ऐसे करके बात करते हैं थोड़ा। अगर आप ईस्टर्न यूपी में जाओगे थोड़ा तो वहाँ पर इस तरह से याद बात होती है। तो ऐसे बोलेंगे कि ए मोड़ी, ए मोड़ी को करेला खा ले। तो अब मोड़ी को तो खाना नहीं है करेला। उसने क्या करा, वो करेला तो खुद नहीं खाया, बैल में डाल दिया, बैल, बैल को डाल दिया। बैल जानते हो, बैल, बैल होता है मतलब काव का प्लूरल फॉर्म, ठीक है, बैल, ठीक है, गाय भैंस बैल, ठीक है, वो वाला बैल को खिला दिए, ठीक है। तो आप ऐसे इन दोनों को याद कर लेना। बेम्बानद लगा ला, मतलब लॉन्गेस्ट लेक है, तो ये आप डायरेक्ट याद कर लेना। उसके बाद है आपका मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में आपके दो लेक हैं यहाँ पर, एक है भोजताल लेक और एक है आपका सागर लेक। अभी ये कैसे याद करना है ये देख लेते हैं। देखो हमारा जो भोजन होता है वो मध्य, मतलब दिन के हम मध्य में करते हैं ना भोजन, सुबह नाश्ता करते हैं, भोजन कब करते हैं हम, दिन के मध्य में, मध्य मतलब बीच में, बारह एक बजे दो बजे, ऐसे ही हम भोजन करते हैं। तो भोजन कब करते हैं, मध्य में, मध्य प्रदेश, ठीक है, भोजताल ऐसे याद हो गया है। सागर लेक, आप ऐसे याद कर लो कि एक सागर नाम का लड़का है, वो जो भोजन है वो मध्य में करता है, दिन के मध्य में करता है, दिन के मध्य में, तो सागर लेक वहाँ से याद हो गया। आपका भोजन दिन के मध्य में करता है तो भोजन से भोजताल और मध्य से मध्य प्रदेश, ऐसे याद कर सकते हो।
उसके बाद है आपका महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में आपके चार हैं, एक है गोरे बड़ा लेक, एक है लोनार लेक, एक है तालाब पाली लेक, एक है उपवन लेक। अभी मैं अगर मैं मुझे तो ये मैंने सारे मतलब तालाब पाली में घूम के आया हूँ, उपवन में लेक घूम के आए, ये दो ऊपर के अभी नहीं घूम के आए, और भी लेक हैं जो हमने घूमे हुए हैं। मतलब अब आप जो मुझे पहले से फॉलो करते हैं उन्हें पता है कि मैं अभी मुंबई में जॉब कर रहा हूँ। तो ये उपवन लेक आपका थाने में है, तालाब पाली भी थाने में है, ठीक है। तो ये मुझे तो बहुत अच्छे से याद हो गए, मतलब याद क्या जो अब आपके आसपास होगी जगह वो तो आपको आराम से याद ही होगी। और ऐसे याद कर सकते हो आप अगर आप याद करना चाहते हो। देखो उपवन लेक, आप उपवन लेक को ऐसे याद कर सकते हो कि लाइफ में अगर आप ऊपर जाना चाहते हो तो महाराष्ट्र चले जाओ, महाराष्ट्र में आपको पता है बहुत बिजनेस वगैरह होते हैं। इस तरह से उपवन याद कर सकते हो। तालाब पाली आप ऐसे याद कर सकते हो कि महाराष्ट्र में गोरे लोग नहीं काले होते हैं, गोरे तो सिर्फ पिक्चरों में दिखाया जाता है। जैसे हमारी क्या इमेजिनेशन बनी होगी अगर अभी कभी हम मुंबई नहीं आए, महाराष्ट्र के लोगों को नहीं देखा हमने, तो हमें ऐसा लगता होगा कि महाराष्ट्र के लोग तो बहुत गोरे होते हैं क्योंकि मूवियों में तो गोरे ही होते हैं। लेकिन महाराष्ट्र में ऐसा नहीं है, महाराष्ट्र के लोग काले होते हैं, मतलब इतने भी काले नहीं होते, बट हाँ थोड़ा सा डार्क होता है क्योंकि इधर गर्मी बहुत होती है, उसका भी एक मतलब वो एक मेन फैक्टर होता है, मेजर फैक्टर होता है। तो आप बोले महाराष्ट्र के लोग गोरे नहीं काले होते हैं, तो गोरे से गोरे बड़ा लेक याद हो गया, काले से थोड़ा ताले याद कर लो, ताले से आपका तालाब पाली हो जाएगा, लोनार लेक आप डायरेक्ट याद कर लेना। तो इस तरह से आप याद कर सकते हो। उसके बाद है नेक्स्ट आपका मणिपुर। देखो मणिपुर में है लोकटक लेक। अभी लोकटक लेक आपको कैसे याद करना है कि देखो ज़िंदगी का सच भी है एक कि जब आपके पास मनी है तो लोग आपको टकटकी लगा के देखते रहेंगे, आपके साथ रहेंगे, और जब आपके पास मनी नहीं है तो कोई आपको नहीं देखेगा, दुनिया आपको इग्नोर करके चली जाएगी। उसी चीज़ के लिए आप आज एग्जाम की तैयारी भी कर रहे हो तो आपको इस तरह से याद करना है कि जब आपके पास मनी है तो लोग टकटकी लगा के देखते रहेंगे, लोग टकटकी से लोकटक लेक जब आपके पास मनी है। और देखो लोकटक लेक मणिपुर में एक बात और, इसके ऊपर एक फ्लोटिंग नेशनल पार्क भी है जिसका नाम है केवल लामजाऊ, ठीक है, तो ये भी याद रखना, ओनली फ्लोटिंग नेशनल पार्क है भारत का ये। उसके बाद हम बात करते हैं मेघालय की। मेघालय में एक उमियम लेक, उमियन लेक है, डायरेक्ट याद कर लेना, एक ही लेक है। उसके बाद नेक्स्ट है हमारा मिजोरम। मिजोरम में एक है पलक दिल और एक है ताम, ताम दिल। तो दिल दिल आ रहा है और हर इंसान को दिल लगाने में बहुत मज़ा आता है, लेकिन ये भूल जाते हैं कि जब दिल लगा रहे हैं तब तो मज़ा आता है, लेकिन बाद में अगर ज़्यादा दिल लगे, देखो दिल लगाना गलत नहीं है, बट ज़्यादा दिल लगाना, पूरा दिन बर्बाद कर देना, दिल लगाने के चक्कर में पूरे महीने, पूरे पहले सप्ताह, फिर पूरे महीने और फिर पूरी साल बर्बाद कर देना, वो थोड़ा मज़ा नहीं, फिर सज़ा हो जाती है, लेकिन वो बात की बात है। अभी इतना समझो कि दिल लगाने में सबको मज़ा आता है, तो दिल जहाँ दिल आएगा, चाहे वह पलक दिल हो चाहे ताम दिल हो, मज़ा से मिजोरम, इस तरह से आप याद कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट है आपका उड़ीसा। उड़ीसा में आपके तीन लेक हैं जो आपको पढ़ने चाहिए। एक है आपका सॉरी, एक है आपका विक्टोरिया लेक, एक है अंशुपा लेक, एक है चिल्का लेक। ठीक है, आप ऐसे ही याद कर सकते हो कि लोग पता है क्या करते हैं, अंश भर विक्ट्री मिल जाए ना, उन्हें छोटी सी भी विक्ट्री मिल जाए, अंश भर विक्ट्री मिल जाए ना, तो वो उड़ने लग जाते हैं। अंश भर विक्ट्री मिल जाए तो वो उड़ने लग जाते हैं। उड़ने से उड़ीसा, विक्ट्री से विक्टोरिया सागर लेक और अंश भर से अंशुपा लेक, ऐसे याद कर लेना। चिल्का लेक, केले का छिलका पड़ा हुआ है, उस पर आपका पैर पड़ गया, आप उड़ के दूर तक फिसलते हुए गए, मतलब कैसे उड़ते हुए गए एक तरह से, तो छिल चिल्का लेक ऐसे याद कर सकते हो। उसके बाद है हमारा पंजाब। पंजाब में हमारे एक है हरीके वेटलैंड और एक है रोपर वेटलैंड। अब ये याद कैसे करने हैं, देखो पंजाब जो फेमस है वो एग्रीकल्चर के लिए फेमस है। तो पंजाब में क्या होते हैं, हरे खेत होते हैं, तो हरी के खेत, हरे खेत, हरे खेत से हरी के याद कर लो। और जो जुताई होती है ना, जुताई और उसे इकसार करते हैं उसे रुपाई बोलते हैं, रुपाई, जुताई, बुवाई, रुपाई, रुपाई, रुपाई मतलब जो इकसार करने को रुपाई बोला जाता है, जब खेत को हम इकसार किया जाता है। तो जो जुताई, रुपाई, रुपाई से रोपर वेटलैंड। और सबसे ज़्यादा खेत कहाँ होते हैं अच्छी तरीके से, पंजाब में। उसके बाद नेक्स्ट याद कर लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा राजस्थान। राजस्थान में तीन लेक हैं हमारे, एक है धेवर लेक, एक है पुष्कर लेक और एक है सांवर साल्ट लेक। जो सांवर साल्ट लेक है ये इंडिया का लार्जेस्ट इनलैंड सॉल्ट लेक है, ये ध्यान रखना। और अगर आपसे पूछे, पूछा जाए कि सबसे ज़्यादा साल्ट लेक किस स्टेट में है तो वो आपका राजस्थान में ही है, ये भी याद होना चाहिए आपको। धेवर लेक देखो पुष्कर एक जगह है, पुष्कर फेयर भी होता है, पुष्कर जगह भी है राजस्थान में, तो ये तो आपको डायरेक्ट याद हो जाना चाहिए। धेवर लेक और सांवर साल्ट लेक ऐसे याद कर लेना। उसके बाद हमारा आता है सिक्किम। सिक्किम में एक लेक है हमारा लेक चुलामो और एक है लेक सोंगमो। अब देखो दोनों में मो मो आ रहा है, मो मो, तो इससे आप मो मो आएगा तो क्या होगा, सिक्किम होगा। और लेक चुलामो के बारे में एक चीज़ याद रखना, इंडिया का ये हाईएस्ट लेक है, ये हमें पता होना चाहिए। उसके बाद अगर हम यूपी की बात करें तो यूपी में एक ही लेक है जो हमें याद करना है, गोविंद ब-, गो, सॉरी, गोविंद वल्लभ पंत सागर डैम। ये लार्जेस्ट मैन मेड लेक है भारत का, तो ये भी हमें याद होना चाहिए, ये फैक्ट भी हमें पता होना चाहिए। अब गोविंद वल्लभ पंत सागर डैम एक ही डैम, एक ही मतलब, सॉरी दोबारा से ओपन करना पड़ेगा, एक सेकेंड।
हाँ तो देखो गोविंद हमारा एक ही लेक है भारत का, वो सॉरी यूपी में, तो हम डायरेक्ट भी याद कर सकते हैं, ऐसे भी याद कर सकते हैं। गोविंद श्री कृष्णा को बोला जाता है और श्री कृष्णा का जन्म मथुरा यूपी में हुआ था, तो ऐसे भी हम याद रख सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है आपका उत्तराखंड, ठीक है, जो कि आज की वीडियो का लास्ट भी है, ठीक है। तो देखो लास्ट का एक दो नहीं दिख रहा है। एक चीज़ याद रखना, जहाँ ताल आए ना, ताल ताल ताल, वो आपका कहाँ का होगा? वो आपका उत्तराखंड का होगा, ठीक है। भीमताल, नैनीताल, द्योरा ताल, और ये लास्ट वाला जब पीडीएफ ओपन करोगे उसमें दिख जाएगा। और एक रूपकुंड लेक भी याद कर सकते हो, ये भी उत्तराखंड का है। आप ऐसे भी याद कर सकते हो। देखो मैं उत्तराखंड ज़्यादा नहीं गया हूँ, बट एक बार मेरा उत्तराखंड में एयरफोर्स का एसएसबी था, मतलब जो आप सीडीएस एग्ज़ाम देते हो उससे आपका एसएसबी होता है। मैं एयरफोर्स का जब एसएसबी देने गया था उत्तराखंड में, तो वहाँ के लोगों का थोड़ा सा रंग साफ होता है, तो उससे आप याद कर सकते हो। मतलब मैंने जब देखा था पर्सनली जाके, आप, आप अगर गए हो उत्तराखंड तो बहुत अच्छी बात है, अगर आप उत्तराखंड से ही हो तो आप नीचे मैसेज करके भी बताना। तो देखो रंग साफ होता हो ना होता हो, थोड़ा मतलब साफ होता है। वैसे उत्तराखंड के लोगों का रूप साफ होता है, रूप से ऐसे याद कर सकते हो रूपकुंड, वरना एक अलग से याद करना है और सारे ताल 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 कहाँ हो जाएंगे, उत्तराखंड में हो जाएंगे। I hope ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही होगी। ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही है तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। आपसे मुलाकात होगी किसी नेक्स्ट वीडियो में।